दोस्त बात यापर लाइब देख सकते हो Grow Mobile एप्लिकेशन की तरफ से हमें आपर 19,400 रुपए का प्री अप्रूड लोन का ओफर मिला है और इस वाले लोन को हमने तुरंत के तुरंत हमारे बैंक के अंदर ट्रांसफर कर लिया है जिसमें से 1831 रुपए का चार्च काटने के बाद हमें हमारे जो बैंक अकाउंट के अंदर पैसा मिला है वो मिला है 37,500 रुपए बाकी का जो भी पैसा है वो प्रोसेसिंग फीज का याँपर काट लिया गया है 1831 रुपए और आप याँपर हमारे बैंक अकाउंट का SBI बैंक के स्टेटमेंट का आप याँपर लाइव रिकोर्ड देख सकते हो कि 37,500 रुपए हमें ग्रो मोबाइल एप्लिकेशन के तरफ से तुरंत के तुरंत रिशीव हो चुके हैं ग्रो मोबाइल एप्लिकेशन से ग्रो मोबाइल एप्लिकेशन प्री अप्रूर लोन का ओफर प्रोवाइड कर देता है इसके लावा सेकेंड वो लोग जो लोग ग्रो मोबाइल एप्लिकेशन के कस्टमर होते हैं उनको जरूरी नहीं है कि वो लोग grow mobile application के अंदर invest करें grow mobile application के अंदर share market के अंदर पैसा लगए या फिर mutual fund के अंदर पैसा लगए वो बस grow mobile application के customer होने चाहिए अगर वो लोग यहाँ पर grow mobile application के customer बनकर loan के लिए apply करेंगे तो confirm उनको यहाँ पर loan मिल जाएगा इस वाले वीडियो में मैं आपको दोनों ही तरीके बताने वाला हूँ कि अगर आप grow mobile application के अंदर invest करते हो इसको stock market के लिए use में लेते हो तो किस प्रकार से यहाँ पर आपको loan मिलेगा इसके लगए अगर आप grow mobile application को पहली बार download करोगे loan लेने के लिए तो यहाँ पर आपको बताऊंगा कि कैसे आपको पहले इनका customer बनना है और customer बनने के बाद कैसे आपको loan के लिए apply करना है grow एक मत्र एक ऐसा mobile application है जो कि आपको loan देने के लिए किसी प्रकार का आपसे कोई भी document नहीं मांगता है सिर्फ और सिर्फ आपसे आपका आधार आपका pen card इसकलाव आपके photo मांगता है और तुरंत के तुरंत जितना भी loan आपके लिए eligible होता है वो instantly बिना किसी document के और बिना किसी income proof के आपको यहाँ पर जितना भी loan मिलना होता है वो direct आपके bank account के अंदर डाल देता है तो अगर आपको भी grow mobile application से loan लेना है तो वीडियो को आप पहले द्यान से देखना और उसी के बाद आप loan के लिए apply करना अगर आप यहाँ पर एक भी step को miss कर दोगे तो यहाँ पर आपका confirm loan reject हो जाएगा अब ऐसे लोग जिनके mobile phone में grow mobile application डाउनलोड नहीं है तो वो सबसे पहले वीडियो की description में मैंने grow app का link दे रखा है उस पर click करके सबसे पहले इस app को डाउनलोड कर लें और डाउनलोड करने के बाद जब आप इसे open करोगे आपके सामने ऐसा dashboard आएगा अब आपको सबसे पहले यहाँ पर loan के लिए apply करने के लिए इस वाले application में आपको अपना registration करना होगा registration करने के लिए यहाँ पर इस वाले application में आपको अपने आधर काड की pen card की आपकी personal details आप क्या करते हैं आपकी selfie यह सारी चीजे डालकर आपको यहाँ पर upload करनी होगी जिससे आप इस वाले application के customer बन जाएंगे और उसके बाद जब आप इसे loan के लिए apply करेंगे तो 99% आपके chance बढ़ जाएंगे कि यहाँ पर आपका जो application है loan का वो confirm approve हो जाए अब जब आप यहाँ पर सारा process complete करके अपना account create करके इस वाले application के अंदर login हो जाएंगे तो आपके सामने ऐसा dashboard आजाएगा अब आपको loan के लिए apply करने के लिए नीचे के साफ आपको यहाँ पर loan का एक section मिलेगा आपको इस वाले section पर click करना है अब आप यहाँ पर जितने रुपए के लोन के लिए eligible होंगे वो आपके सामने आ जाएगा जैसे आप यहाँ पर live देख सकते हो हमारे सामने लिखा हुआ आचुका है प्री approved loan गुन्याशी 1400 रुपए इसको आप नीचे देखो लिखा हुआ है no paperwork, zero closure charge मतलब कोई भी paperwork आपको यहाँ पर नहीं करना है कोई भी document आपको नहीं देना है और zero closure के साथ आपको यहाँ पर loan मिल जाएगा अब हमें यहाँ पर गुन्याशी 1400 रुपए का loan दिख रहा है इसको हमें लेना है तो simple sum continue पर click करेंगे अब आप यहाँ पर देखो हमें यह वाला जो loan है वो 12 महीनों के लिए 21 महीनों के लिए और 30 महीनों के लिए दिया जारा है जितने महीनों के लिए भी अब हमें इस वाले loan को लेना है उस वाले महीनों को अब हमें यहाँ पर select करना है उसके बाद अब हमें नीचे option मिलेगा setup auto pay का अब हम setup auto pay पर click करते हैं अब हम क्या करते हैं इस वाले loan को हम 12 महीनों के लिए ले लेते हैं हमने 12 महीनों को select कर लिया उसके बाद इस वाले loan की जो भी details है वो हमें यापर बताई जाएगी जो भी हमारी EMI आईगी यहाँ पर साब जो आपकी किस्ट कटेगी वो 5 दिसंबर 2024 को पूरी हो जाएगी मतलब टोटल 12 महीनों के लिए हमें loan मिल रहा है जिसका जो details है वो आपको यहाँ पर बता दिया जाएगा अब हमें loan लेने के लिए simple सा next करना है उसके बाद 12 महीनों तक लगातार हमारी कितनी किस्ट आएगी वो और कितनी date को कटेगी उसका जो structure वगेरा है वो आपको यहाँ पर live दिखा दिया जाएगा हर महीने की 5 तारी को हमारा यहाँ पर same amount हमारे bank account से cut होगा जो कि यहाँ पर है 7432 रुपए टोटल 12 महीनों तक लगातार हमारी किस्ट कटेगी जब हम इस वाले loan को 12 महीनों के ल होगी अब हमें emendate setup करने के लिए यहाँ पर चाहें तो हम जिस bank account का emendate करना चाहें उसके debit card से emendate कर सकते हैं या फिर net banking से कर सकते हैं तो हम debit card को select करेंगे check box पर click करेंगे और continue करेंगे उसके बाद जो भी हमारे bank account में हमारा जो भी debit card है वो यहाँ पर automatic phase कर लिया जाएगा वो हमें यापर लिखना है उसके बाद जो भी हमें यापर capture दिख रहा है same to same हमें इस वाले box में लिखना है और proceed करना है उसके बाद अब हमें यापर हमारी एक selfie लेनी होगी जिसका हमें आपर loan apply कर रहे हैं जिसका हमने आपर account बनाया है उसकी आप यहाँ पर एक photo लेंगे उसके बाद submit करेंगे उसके बाद जो भी आपके loan की details है उसका preview यहाँ पर आपको बताये जाएगा जिसे आप देख सकते हो गुन्याशी 1400 रुपय का हमारा loan है जिसमें चे 1831 रुपय हमारा processing charge का कट रहा है और हमारे bank account के अंदर जो पैसा transfer किया जाएगा जो हमें मिलेगा वो मिलेगा 77,500 रुपय है इसके लवा यहाँ पर हमारा interest rate लग रहा है वो लग रहा है 22% per annum इसके लवा annual percentage rate जो हमारा लग रहा है total charges बगरा मिला के वो लग रहा है यहाँ पर 24.04% इसके लवा आपकी हर महीने किस्त कितनी आएगी कितने दिनों के लिए आपको loan मिल रहा है कौन से bank account के अंदर पैसा transfer किया जा रहा है उसकी जो details है वो आप यहाँ पर live देख सकते हो उसके बाद अब हमें loan लेने के लिए simple सा check box पर click करना है और submit करना है उसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ आजाएगा कि आपका जो money है वो रास्ते के अंदर है मतलब your money is on the way अब आ यहाँ पर लिखा हुआ आ जाएगा कि आपका जो application है वो यहाँ पर successfully proceed हो चुका है मतलब successfully यहाँ पर आपका जो application है वो submit हो चुका है अब आपको यहाँ पर थोरी देर wait करना है थोरी देर के बाद जो भी आपका पैसा होगा instantly जो भी आपने bank account number यहाँ पर डाला हुआ होग से आपके loan के हर महिने की जो किस्त है वो cutting होती रहेगी अगर आपको भी grow mobile application से loan लेना है वीडियो के description में grow mobile app का link है उस पर आप click करो और loan के लिए apply करो अगर आपको grow mobile application से loan नहीं मिल रहा है तो वीडियो के description में मैंने 57 ऐसे mobile applications के link दे रहे हैं जिनको आप बारी बारी से एक किसी income proof के confirm personal loan दे देगा